आज मैं आपके साथ CPA Marketing का एक पॉपुलर मेथड शेयर करने वाला हूं। एंड दोस्तों इस मेथड के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से CPA Marketing के लिए एक मूवी साइट क्रिएट कर सकते हैं। एंड दोस्तों यह ट्यूटोरियल थोड़ा एडवांस होने वाला है क्योंकि इस ट्यूटोरियल के अंदर मैं आपको यह भी बताऊंगा कि आपको किस तरीके से साइट क्रिएट करनी है, साथ में आपको उस साइट को किस तरीके से प्रमोट करना है ताकि आपकी साइट के ऊपर इनिशियल ट्रैफिक आ पाए। जब तक आपकी साइट के ऊपर ट्रैफिक नहीं आएगा तब तक आपको कन्वर्जन्स नहीं मिलेंगे। तो अगर आपको पूरी स्ट्रैटेजी सीखनी है कि आपको किस तरीके से एक मूवी साइट क्रिएट करनी है, साथ में उसको कैसे प्रमोट करना है ताकि आपको कन्वर्जन्स मिल सके, तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना है ताकि आप एक भी स्टेप को मिस ना कर पाएं। तो ज़्यादा समय ना वेस्ट करते हुए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें पॉपुलर मूवीज़ की लिस्ट चाहिए जिसके अराउंड हम अपनी वेबसाइट को क्रिएट करेंगे। तो उसका प्रोसेस भी बहुत ही सिंपल है। सिंपली आपको क्या करना है, आपको गूगल के ऊपर आना है और यहाँ पर आपको टाइप कर देना है हॉलीवुड मूवीज़ 2022। जैसे आप इसको टाइप करते हो तो आपके सामने पहली वेबसाइट आ जाती है विकीपीडिया की। इसको आपको ओपन कर लेना है। जैसे आप इसको ओपन करते हो तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारी लिस्ट आ जाती है जिसके अंदर आपको पता चलता है कौन सी मूवी रिलीज हो चुकी है, कौन सी मूवीज़ रिलीज़ होने वाली है, हाईएस्ट ग्रोसिंग मूवीज़ कौन सी है और पॉपुलर मूवीज़ कौन सी है जिसके अराउंड आप अपनी साइट को क्रिएट कर सकते हो। एंड गाइस यहाँ पर बेसिकली हमें पॉपुलर मूवीज़ निकालनी है क्योंकि जो पॉपुलर मूवीज़ होती है उसके गूगल के ऊपर सर्च ज़्यादा होते हैं। जितना ज़्यादा उसके ऊपर गूगल के ऊपर सर्च होगा उतना ही ज़्यादा हमारी साइट के ऊपर ट्रैफिक आने के चांस बढ़ जाएंगे। तो हमें यहाँ पर क्या करना है, पॉपुलर मूवी की लिस्ट निकालनी है और उसी के अराउंड अपनी साइट को क्रिएट करना है। अब पॉपुलर मूवीज़ की लिस्ट कैसे निकालनी है वह मैं आपको बताता हूँ। तो आपको सिंपली क्या करना है, आपको थोड़ा सा नीचे यहाँ पर आना है। जैसे आप यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आते हैं तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है हाईएस्ट ग्रोसिंग फिल्म ऑफ 2022। तो सीधा सा मतलब ये है कि यहाँ पर जितनी भी मूवीज हैं वो 2022 के अंदर रिलीज हुई हैं और ये हाईएस्ट ग्रोसिंग मूवीज है। एंड गाइस अगर ये हाईएस्ट ग्रोसिंग मूवीज है तो लोगों के बीच में इसकी अवेयरनेस होगी और लोग इन मूवी को देखना चाहते होंगे। तो आप क्या कर सकते हो, इन मूवीज के अराउंड ही अपनी साइट को क्रिएट कर सकते हो ताकि आपकी साइट के ऊपर ट्रैफिक आ पाए। तो यहाँ पर आपको साफ नजर आ रहा है स्क्रीम हो गया, अनचार्टेड हो गया, जैकेस फॉरएवर हो गया, नाइल हो गया, डॉग हो गया, मूनफॉल हो गया, ये सभी मूवीज़ क्या हैं 2022 की हैं और इस समय ये मूवीज़ क्या हैं सबसे ज़्यादा पॉपुलर। तो आप क्या कर सकते हो, इनके अराउंड ही अपनी साइट को क्रिएट कर सकते हो। उसके अलावा आपको नीचे मिलते हैं कौन सी मूवीज़ कब रिलीज होने वाली है। तो गाइज यहाँ से आप क्या कर सकते हो, अपनी मूवीज़ की लिस्ट बना सकते हो कि कौन सी मूवी कब रिलीज होने वाली है और उसी के अराउंड आप अपनी नई नई साइट क्रिएट कर सकते हो। जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, मार्च में हमारी द बैटमैन मूवी रिलीज होने वाली है। उसके अलावा ब्लैक एडम हो गई, आपकी द डॉक्टर स्ट्रेंज 2 हो गई, उसी प्रकार के बहुत सारी मूवीज रिलीज होने वाली है जिनकी डेट्स आपको पता लग जाती हैं। आप क्या कर सकते हो, उसी के अकॉर्डिंग अपनी साइट को मॉडिफाई कर सकते हो और अपने ट्रैफिक को वहां पर बूस्ट कर सकते हो। पॉपुलर मूवीज फाइंड करने के बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप है, हमें एक मूवी साइट क्रिएट करनी है। तो गाइज यहाँ पर मैंने एक डेमो मूवी साइट क्रिएट कर रखी है। अब ये मैंने क्रिएट कैसे की है उसका Step By Step Guide मैं आपको देता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको आना है गूगल साइट्स के ऊपर। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा टेम्पलेट गैलरी का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। देन उसके बाद आपके सामने इतने सारे टेम्पलेट्स आ जाएंगे। आपको जो भी टेम्पलेट पसंद आ रहा है आपको उसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे कि डेमो के तौर पे मैं इस टेम्पलेट के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम इस टेम्पलेट के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इसका इंटरफेस आएगा। फिर इसको एडिट कैसे करना है और इसको इस रूप में कैसे चेंज करना है उसका पूरा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले हम इसको यहाँ पर ओपन कर लेते हैं, फिर इसको हम एडिट करते हैं। तो पहले आपको अपने प्रोजेक्ट नेम को लिखना है। जैसे कि मैं यहाँ पर प्रोजेक्ट नेम डाल देता हूँ ऑनलाइन मूवीज, ठीक है। देन उसके बाद मुझे इसके बैकग्राउंड का जो टेम्पलेट है उसको मुझे चेंज करना है। इसका बेसिकली मुझे बैकग्राउंड चेंज करना है। तो बैकग्राउंड चेंज करने के लिए पहले हमें क्या करना पड़ेगा, चेंज इमेज के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। देन उसके बाद अपलोड के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। और आपने कोई अगर पहले से ही अपना बैकग्राउंड की इमेज डाउनलोड कर रखी है तो उस इमेज को आप यहाँ पर लगा सकते हो, नहीं तो आप बढ़िया सी इमेज को डाउनलोड कर लेना और उस इमेज को इस इमेज से रिप्लेस कर लेना। जैसे कि मैंने यहाँ पर पहले एक टेम्पलेट को डाउनलोड कर रखा है, उसको मैं अपने बैकग्राउंड से यहाँ पर चेंज कर दूंगा। जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर दिखाया इसका बैकग्राउंड कुछ इस प्रकार से है, तो उसी प्रकार से मैंने इसके बैकग्राउंड को चेंज कर दिया। फिर यहाँ पर आता है प्रोजेक्ट नेम। तो यहाँ पर मुझे क्या करना है, अपना जो मेन टाइटल है उसको यहाँ पर डालना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर अपना मेन टाइटल बना रखा है, इसे मैं सिंपली यहाँ से कॉपी कर लूँगा और कॉपी करने के बाद इसको मैं यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा। उसी प्रकार से आपको भी क्या करना है, यहाँ पर अपना जो टाइटल है उसको यहाँ पर आपको बनाना है। फिर यहाँ पर था डिस्क्रिप्शन की बात, तो सिंपली मैं इसको भी यहाँ से हटाता हूँ और जो मेरा डिस्क्रिप्शन यहाँ पर था इसी को मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी करने के बाद उसको मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। एडिट करना एडिट कर सकते हो, ठीक है। जो भी आपको यहाँ पर एडिटिंग करनी है सबके ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिलते हैं। बोल्ड करना है बोल्ड कर सकते हो, इसको अगर आपको कलर करना है कलर कर सकते हो, साइज बढ़ाना है साइज बढ़ा सकते हो, अगर इसका आपको फ़ॉन्ट चेंज करना है फ़ॉन्ट भी चेंज कर सकते हो। तो इस प्रकार से आपका क्या हो जाएगा, ऊपर वाला पार्ट यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। देन उसके बाद आपको यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें मिलती है, तो आप इनको यहाँ पर डिलीट भी कर सकते हो। जैसे मैं इनको यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ, सिंपली इन पर क्लिक करना है, आपके डिलीट होने स्टार्ट हो जाएंगे। तो इनको मैं यहाँ पर डिलीट करता चला जाता हूँ क्योंकि इनकी मुझे कोई ज़रूरत नहीं है। तो इनको मैं यहाँ पर Step By Step डिलीट कर देता हूँ। तो जैसे ये भी डिलीट हो जाता है, ये भी डिलीट, ये भी डिलीट एंड ये भी डिलीट। तो मेरा यहाँ पर सब चीज़ मैंने डिलीट कर दी है। देन उसके बाद मैंने यहाँ पर क्या बनाया, छोटा सा कॉन्टेक्स्ट बनाया। तो इसी प्रकार का कॉन्टेक्स्ट मुझे यहाँ पर भी बनाना है। तो सिंपली मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जाऊँगा ठीक है, यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद टेक्स्ट बॉक्स इसके ऊपर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर जो हमारा कंटेंट था, ठीक है, इस कंटेंट को मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी करने के बाद उसको हम वहाँ पर पेस्ट कर देंगे। गाइस यहाँ पर आपको कंटेंट ही बनाना है। कंटेंट क्या करता है, आपकी जो वेबसाइट है उसे गूगल के ऊपर रैंक करवाने में हेल्प करता है। तो आप सिंपली क्या कर सकते हो, आप जिस भी मूवीज़ को यहाँ पर ऐड करोगे उनके बारे में आप यहाँ पर बता सकते हो कि ये मूवी कब रिलीज हुई है, इसका यहाँ पर रेवेन्यू कितना है, कितना ये कमा लिया है, क्या इसकी स्टोरी, उस प्रकार का कंटेंट आप यहाँ पर बना सकते हो। ठीक है, तो सिंपली आपको क्या करना है, इसी प्रकार का कंटेंट आपको यहाँ पर बनाना है ताकि जो आपकी मूवीज़ है वो क्या हो जाए, जो आप यहाँ पर वेबसाइट क्रिएट करोगे आपकी वेबसाइट क्या हो जाए, गूगल के ऊपर रैंक हो जाए। ठीक है, उसके बाद मैंने यहाँ पर क्या लगाया था, इसका इसका बैकग्राउंड का जो हमारा क्या था, इसका जो बैकग्राउंड था वो मैंने यहाँ पर चेंज किया था। तो बैकग्राउंड चेंज करने के लिए आपको ये वाला ऑप्शन नजर आ रहा होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको इमेज का ऑप्शन नजर आएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और जो आपने यहाँ पर बैकग्राउंड लगाया था सेम उसी बैकग्राउंड को आपको यहाँ पर लगा देना। तो मैं इमेज के ऊपर क्लिक करता हूँ, फिर अपलोड के ऊपर क्लिक करता हूँ, ठीक है, और उसी इमेज को मैं इसके बैकग्राउंड के अंदर भी लगा दूंगा। ठीक है, तो मेरे पास एक बार ओपन हो जाए, फिर मैं इसका बैकग्राउंड भी यहाँ पर चेंज कर देता हूँ। तो ये एक बार ओपन हो जाए, तो यहाँ पर ये ओपन हो चुका है। फिर इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे, फिर ओपन पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम ओपन के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारा बैकग्राउंड का पार्ट भी यहाँ पर लग चुका है। तो यहाँ पर हमारा दो काम भी हो चुका है, हमने अपना ऊपर वाला पार्ट भी बना लिया है, साथ में हमने यहाँ पर अपना कॉन्टेक्स्ट भी बना लिया है। ठीक है, देन उसके बाद हमने यहाँ पर क्या लगाया अपना, थोड़ा सा चलते हैं, यहाँ पर हमने अपनी इमेजेस लगाए। तो इमेजेस लगा कैसे लगानी है वो मैं आपको बताता हूँ। तो सिंपली आपको यहाँ पर लेआउट का ऑप्शन नजर आ रहा होगा, यहाँ पर आपको टेम्पलेट्स नजर आ रहे होंगे, इनके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इनके ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको इमेज लगाने के ऑप्शंस मिल जाते हैं। जैसे आपको जितना पार्ट रखना उसको रखो और जो पार्ट आपको डिलीट करना है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन नजर आएगा, इसके ऊपर डिलीट कर देना है। सेम इसी प्रकार से आपको जो भी पार्ट डिलीट करना है उसको आप डिलीट कर सकते हो। जैसे मुझे ये नहीं रखना तो मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और इनको डिलीट कर देता हूँ। और इमेज अपलोड करने के लिए आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है, फिर अपलोड के ऊपर क्लिक करना है और जहां पर भी आपने इमेज अपनी इमेज को सेव किया है वहां से अपनी इमेज को यहां पर आपको अपलोड करना है और इमेज आपको गूगल से मिल जाएंगी। सिंपली आपको जिस भी मूवी की इमेज को यहाँ पर लगाना है उसको गूगल के ऊपर टैप करना है, आपके सामने इमेज आ जाएगी। आपको वहाँ पर क्रिएटिव कॉमन का फिल्टर लगाना है और वहाँ से इमेज को डाउनलोड करना है और अपनी इमेजेस को यहाँ पर अपलोड कर देना है। इस प्रकार से आप अपनी इमेज को यहाँ पर अपलोड कर सकते हो। आखिरी में हमें यहाँ पर क्या लगाना है, अपना टेक्स्ट लगाना है और टेक्स्ट लगाने के लिए आप क्या कर सकते हो, सिंपली टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करोगे और सेम इसी प्रकार से आप अपने यहाँ पर टेक्स्ट लगा पाओगे। आप देख सकते हो हमारी पूरी साइट इसी प्रकार से यहाँ पर क्रिएट हो चुकी है जैसे कि हमने यहाँ पर बनाई थी। अब हमें क्या करना है, इन इमेजेस के ऊपर अपने सीपीए ऑफर के लिंक को लगाना है। तो सीपीए ऑफर के लिंक को लगाने के लिए हम यूज करने वाले हैं सीपीए ग्रिप का। अब आपको सीपीए ग्रिप के अंदर लॉगिन कर लेना है और लॉगिन करने के बाद आपको मोनोटाइजेशन टूल इसके ऊपर क्लिक करना है, फिर यूआरएल एंड फाइल लोकर इसके ऊपर क्लिक करना है। देन उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको सिंपल सा फाइल लोकर क्रिएट करना है। तो फाइल लोकर क्रिएट कैसे करना है वह मैं आपको समझाता हूँ। तो फाइल लोकर क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको इसका नाम देना है। आप इसका नाम दे सकते हो मूवी साइट। देन उसके बाद बटन टेक्स्ट के अंदर आपको बिगिन डाउनलोड को एज इट इज रहने देना है, फिर ऑफर हेल्प टेक्स्ट को भी आपको एज इट इज रहने देना है। देन उसके बाद आपको मेन टेक्स्ट के अंदर लिख देना है just click the link below to stream और डाउनलोड द मूवीज. ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आपको फाइल लोकर बनाने का ऑप्शन आएगा, इसको आपको अभी एज इट इज रखना है। इसके अंदर किसका लिंक देना है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा।
देन उसके बाद शो ऑफर्स, इसके अंदर आपको वन के ऊपर सेलेक्ट कर लेना है, इसके वजह से आप वन पर सेलेक्ट कर सकते हो। फिर उसके बाद आपको आना थोड़ा सा नीचे, जब थोड़ा सा नीचे आते हैं यहाँ पर एक्सेस टाइम का ऑप्शन आपको नजर आ रहा होगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और इसको फॉरएवर के ऊपर सेलेक्ट कर लेना है। देन उसके बाद एंकर टेक्स्ट, एंकर टेक्स्ट के अंदर आपको लगा देना है click the link about to start download. इस प्रकार से आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर एक फाइल लॉकर क्रिएट हो जाएगा। अगर आपको इसके टेम्पलेट को चेंज करना है तो आप टेम्पलेट के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको बहुत सारे टेम्पलेट मिल जाते हैं जिसके माध्यम से आप अच्छा अच्छा फाइल लॉकर क्रिएट कर सकते हो। जिस भी टेम्पलेट को आपको यहाँ पर लगाना है आप उस टेम्पलेट को यहाँ पर लगाकर अपने फाइल लॉकर का यहाँ पर पूरा पूरा इंटरफेस चेंज कर सकते हो। अब बात आती है कि लॉक यूआरएल के अंदर आपको क्या लगाना है। तो गाइस बेसिकली हमने मूवीज किसके ऊपर बनाई है, बिल्कुल लेटेस्ट मूवीज है, तो ये मूवीज आपको कहीं पर भी नहीं मिलने वाली। आप कितना भी गूगल के ऊपर ढूंढ लो आपको कहीं पर भी ये मूवीज नहीं मिलेगी। अब क्वेश्चन आता है कि इस मूवीज को हम फाइंड कैसे करें। तो गाइस इसका भी सिंपल सा प्रोसेस जो मैं आपको बताऊंगा, आप उसके माध्यम से इन मूवीज को फाइंड कर सकते हो। तो इस मूवीज को फाइंड करने के लिए हम यूज करने वाले हैं यूट्यूब का। तो आपको क्लिक क्या करना है, यहाँ पर टाइप करना है यूट्यूब। जैसे आप यूट्यूब टाइप करोगे तो आपके सामने यूट्यूब की मेन वेबसाइट ओपन हो जाए। इधर आकर आपको सिंपली सर्च बॉक्स पे आना है और यहाँ पर आपको उस मूवी का नाम टाइप करना है जो मूवी आपको चाहिए। जैसे मुझे यहाँ पर अनचार्टेड की मूवी चाहिए तो मैंने सिंपली यहाँ पर टाइप कर दिया है Uncharted movie explain in Hindi, या फिर आप टाइप कर सकते हो इंग्लिश भी। तो जिस भी लैंग्वेज में आपको चाहिए आपको यहाँ पर टाइप करना है, आपके सामने उस लैंग्वेज में वीडियो आ जाएगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पर इतनी सारी वीडियोस आ चुकी है और सभी वीडियोस के अंदर इस मूवी को एक्सप्लेन किया गया है। और गाइस जैसे कि मैंने आपको इनिशियल बताया कि मूवी है लेटेस्ट, तो पूरे गूगल के अंदर यह वाली मूवी कहीं पर भी नहीं मिलने वाली है। और जहां पर भी ये मूवी मिलेगी वो इनलीगल तरीके से मिलेगी। अगर आप इनलीगल तरीके से वीडियो को या फिर मूवी को अपनी वेबसाइट के ऊपर लगाते हो तो गूगल के लॉ के खिलाफ होता है, इससे आपकी वेबसाइट डाउन भी हो सकती है और आपको इशू भी हो सकता है। तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा आपको इस मेथड को बिल्कुल भी नहीं फॉलो करना है। आपको इलीगल तरीके से मूवीज को अपनी साइट के ऊपर नहीं लगाना है। अगर आप लगाते हो तो आपको काफी ज्यादा इशू हो सकता है। तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, यूट्यूब का यूज कर सकते हो। यहाँ पर आप इन मूवी के एक्सप्लेनेशन का यूज कर सकते हो, काफी अच्छा तरीका है और बहुत सारे लोग इसी तरीके का यूज करते हैं, तो आप भी इस तरीके का यूज कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको बहुत सारी मूवीज मिल जाएगी जहां पर आपको इसके एक्सप्लेनेशन मिल जाएंगे। तो आपको सिंपली क्या करना है, जिस भी मूवी के एक्सप्लेनेशन को आपको लगाना है उसके ऊपर आपको जाना है, राइट क्लिक करना है और कॉपी लिंक एड्रेस कर देना है। इतना करने के बाद आपको जाना है सीपीए ग्रिप के ऊपर। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा लॉक यूआरएल का, इसके ऊपर आपको इसका यूआरएल लॉक कर देना है। देन उसके बाद आपको जाना है थोड़ा सा नीचे, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा शो ऑफर का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है इंडिया, क्योंकि हमारी वेबसाइट मेनली इंडिया के अंदर रैंक करेगी, तो उस केस में आपका ऑफर भी किसमें होना चाहिए, इंडिया में होना चाहिए। तो यहाँ पर आपको कंट्री सेलेक्ट कर लेना है इंडिया। देन उसके बाद यहाँ पर आपको सेव का ऑप्शन नजर आ रहा होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपका यूआरएल लॉकर यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। देन उसके बाद आपको गेट लिंक्स का ऑप्शन यहाँ पर नजर आ रहा होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ से अपने यूआरएल को कॉपी कर लेना है। आपको आना है अपनी वेबसाइट के ऊपर, यहाँ पर आपको अपनी इमेज के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप अपनी इमेज के ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको लिंक लगाने का ऑप्शन मिलता है, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपने कंटेंट लॉकर के लिंक को लगा देना है, फिर अप्लाई के ऊपर क्लिक कर देना है।
उसी प्रकार से आपको अपनी सभी मूवीज का यहाँ पर कंटेंट लॉकर क्रिएट करना है और सबके ऊपर आपको अपने कंटेंट लॉकर के लिंक को लगा देना है। तो गाइस इस प्रकार से क्या हो जाएगी, आपकी पूरी मूवीज की साइट यहाँ पर क्रिएट हो जाएगी। अब हमें क्या करना है, इस मूवी साइट को यहाँ पर पब्लिश करना है ताकि हमारी मूवी साइट गूगल के ऊपर रैंक होनी स्टार्ट हो। तो पब्लिश करने के लिए आपको यहाँ पर पब्लिश का ऑप्शन नजर आ रहा होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको वेब एड्रेस बनाने का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं ऑनलाइन, देखते हैं ये अवेलेबल है या नहीं है। तो ये अवेलेबल नहीं है, तो एक और एक्स और लगा देता हूँ यहाँ पर। तो आई थिंक ये वाला भी अवेलेबल नहीं है, तो यहाँ लिख देते हैं ये, देखते हैं ये वाला अवेलेबल है या नहीं है। तो ये हमारा अवेलेबल है। इसके बाद हमें पब्लिश के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा पब्लिश के ऊपर क्लिक करोगे तो आपकी वेबसाइट क्या हो जाएगी, यहाँ पर पब्लिश हो जाएगी। अभी कैसे नजर आती है गूगल के ऊपर वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो उसके लिए हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको व्यू पब्लिश साइट इसका ऑप्शन नजर आ रहा होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो गूगल के अंदर कैसे नजर आएगी वो भी आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। तो हमारी साइट कुछ इस प्रकार से यहाँ पर नजर आ रही है, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रही होगी। ठीक है, अब हमें क्या करना है, इस साइट को विभिन्न विभिन्न वेबसाइट के ऊपर प्रमोट करना है ताकि हमारी साइट के ऊपर इनिशियल ट्रैफिक आए। तो इसको प्रमोट करने के लिए मुझे सिंपली क्या करना है, इसके लिंक को यहाँ पर कॉपी करना है और कॉपी करने के बाद मैं आपके साथ तीन वेबसाइट शेयर करने वाला हूँ जहाँ पर आपको इस वेबसाइट को प्रमोट करना चाहिए ताकि आपकी वेबसाइट के ऊपर इनिशियल ट्रैफिक आए। जब आपकी वेबसाइट के ऊपर इनिशियल ट्रैफिक आएगा तभी आपको यहाँ से अर्निंग होनी स्टार्ट होगी, क्योंकि आपकी वेबसाइट गूगल पे कब रैंक होगी इसका किसी को नहीं पता है। कभी-कभी गूगल के ऊपर जल्दी वेबसाइट रैंक हो जाती है और कभी-कभी लेट होती है। तो अगर आप गूगल के भरोसे रहोगे तो आपको दो या तीन या चार महीने वेट करना पड़ेगा, तभी आपकी वेबसाइट के ऊपर थोड़ा बहुत ट्रैफिक आना स्टार्ट होगा। तो हमें पहले इनिशियल में ट्रैफिक चाहिए, तो उस केस के अंदर हम तीन वेबसाइट का यूज करेंगे जिसके माध्यम से हम अपनी वेबसाइट के ऊपर इनिशियल में ट्रैफिक लाएंगे। बहुत ही अमेजिंग ट्रैफिक सोर्स है। और ट्विटर की सबसे अच्छी बात ये होती है कि अगर कोई भी न्यू चीज़ आती है तो वो सबसे पहले ट्विटर के ऊपर ही ट्रेंड करती है। तो न्यू मूवी रिलीज होगी तो वो भी ट्विटर के ऊपर ट्रेंड करेगी। तो हमें सिंपली क्या करना है, उनके हैशटैग का यूज़ करना है और यहाँ पर उनको प्रमोट करना है। कैसे प्रमोट करना है उसका तरीका मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि मुझे मान लो अनचार्टेड मूवी को यहाँ पर प्रमोट करना है, तो उस केस में यहाँ पर क्या कर दूंगा, हैशटैग उस मूवी का नाम यहाँ पर टाइप कर दूंगा। जैसे मैं यहाँ पर उसका नाम टाइप करूंगा तो आपके सामने ऑटोमेटिकली हैशटैग्स आने स्टार्ट हो जाएंगे जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा ट्वीट हो रहे हैं। जैसे मेरे सामने ये हैशटैग आ चुका है अनचार्टेड मूवी, इसके ऊपर मैं क्लिक कर दूंगा। उसके अलावा एक दो यहाँ पर हैशटैग और लगा लेने आपको, जैसे यहाँ पर अनचार्टेड के ऊपर हैशटैग लगा लेते हैं। ठीक है, उसी प्रकार से आपको यहाँ पर तीन से चार हैशटैग लगा लेने हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको एक टेक्स्ट लिखना है जिसके माध्यम से आप लोगों को अपने लिंक के ऊपर क्लिक करने के लिए अट्रैक्ट करोगे। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ watch and download free movies by clicking the link below. इस तरीके से आपको यहाँ पर टेक्स्ट लिख देना है ताकि बंदे क्या करें, उन्हें पता लग जाए कि इसके नीचे जो लिंक दिया गया है वहां से वो अपनी मूवीज को डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर क्या करना है, अपना एक टेक्स्ट यहाँ पर लिख देना है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको अपना जो वेबसाइट का लिंक था उसको आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है, ठीक है। इतना करने के बाद आपको ट्वीट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप ट्वीट के ऊपर क्लिक करोगे तो आपकी जो वेबसाइट का लिंक था वो यहाँ पर शेयर हो जाएगा। उसी प्रकार से आपको रोजाना यहाँ पर अपनी वेबसाइट का लिंक देते रहना है। जितना हो सके आप यहाँ पर अपनी वेबसाइट को प्रमोट करो, मैक्सिमम से मैक्सिमम ट्रैफिक आपकी साइट के ऊपर जाएगा और जितना ज़्यादा ट्रैफिक आपकी साइट के ऊपर जाएगा उतने ज़्यादा चांस होंगे कि आपके सीपीए ऑफर्स वहाँ पर कंप्लीट हो जाए। एक सोर्स है हमारा फेसबुक। फेसबुक भी बहुत ही अमेजिंग ट्रैफिक सोर्स है। इसके माध्यम से भी आप बहुत सारे ट्रैफिक को अपनी साइट के ऊपर लेके जा सकते हो। आपको सिंपली क्या करना है, आपको आना है फेसबुक के ऊपर, यहाँ पर आपको ग्रुप के ऊपर क्लिक करना है और ग्रुप के अंदर आपको टाइप कर देना FREE MOVIES। आपके सामने बहुत सारे ग्रुप्स आ जाएंगे, आपको इन सभी ग्रुप्स को यहाँ पर ज्वाइन करना है और यहाँ पर अपनी वेबसाइट के लिंक को जितना हो सके उतना शेयर करना है। जितना ज़्यादा लिंक्स आप यहाँ पर अपनी वेबसाइट के शेयर करोगे उतने ज़्यादा ट्रैफिक आपकी साइट के ऊपर जाएंगे और जितना ज़्यादा ट्रैफिक आपकी साइट के ऊपर जाएगा उतने ही आपके ऑफर्स कंप्लीट होने के चांस बढ़ जाएंगे। हमारा तीसरा ट्रैफिक सोर्स है कोरा। एंड गाइस कोरा भी बहुत ही पॉपुलर और अमेजिंग ट्रैफिक सोर्स है। इसके माध्यम से भी आप बहुत सारे ट्रैफिक को अपनी साइट के ऊपर लेके जा सकते हो। आप कैसे लेके जाना है वह मैं आपको बताता हूँ। तो गाइस यहाँ पर हम यूज कर सकते हैं कोरा के क्वेश्चन एंड आंसर टेक्निक का। आपको सिंपली क्या करना है, आपको कोरा के सर्च के ऊपर जाना है, यहाँ पर अपनी मूवी का नाम टाइप कर देना है। जैसा आप इसका नाम टाइप करोगे तो आपके सामने बहुत सारे क्वेश्चंस आ जाएंगे। अब आपको क्या करना है, सभी क्वेश्चंस के यहाँ पर आंसर देने हैं और आंसर में रेफरेंस के तौर पे आप अपने साइट का लिंक दे सकते हो। जैसे आप अपने साइट का लिंक यहाँ पर दोगे तो मैक्सिमम ट्रैफिक चला जाएगा आपके साइट के ऊपर, जहां पर आपके ऑफर कंप्लीट होने के चांस बढ़ जाएंगे। तो गाइस आप क्या कर सकते हो, इन तीन साइट्स की मदद से, इन तीन फ्री ट्रैफिक सोर्स की मदद से अपने सीपीए ऑफर को कंप्लीट करवा सकते हो। यहाँ पर आपको चार तरीके जिसके माध्यम से आपके सीपीए ऑफर कंप्लीट हो सकते हैं। पहला तो गूगल, जैसे कि मैंने आपको बताया आपने यहाँ पर साइट क्रिएट की है, आपकी साइट गूगल के ऊपर रैंक करेगी। जैसे ही आपकी साइट गूगल के ऊपर रैंक करेगी तो आपके पास ट्रैफिक आना स्टार्ट होगा, परंतु ये लॉन्ग प्रोसेस है। आपकी साइट दो से तीन महीने में या फिर चार महीने में रैंक भी कर सकती है या इससे भी ज़्यादा समय ले सकती है। उसी के बाद आपकी साइट के ऊपर ट्रैफिक आएगा।
परंतु अगर आपको अपनी वेबसाइट के ऊपर इनिशियल ट्रैफिक लाना है तो उस केस में आपको अपनी वेबसाइट को फ्री ट्रैफिक सोर्सेज के ऊपर प्रमोट करना होगा। आप जितना ज़्यादा अपनी वेबसाइट को फ्री ट्रैफिक सोर्सेज के ऊपर प्रमोट करेंगे उतना ज़्यादा ट्रैफिक आपकी वेबसाइट के ऊपर आएगा और वहाँ से आपके अर्निंग होने के चांस बढ़ जाएंगे। आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करें और इसको लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।